इस कहानी की शुरुवात होती है महराश्टरा की पवाना लेक से जहां एक शक्स को सुबह सुबह एक लाश दिखाई देती है पुलिस को दो औरतों के बारे में पता चलता है जिने आखरी बार मृतक के साथ देखा गया था इन दोनों से सवाल करने के लिए उनके घर पहुंचती है अंकिता यहीं रहती है जी सर उसे बुलाई है हमें कुछ बात करने है साहब वो तो तो तीन दिन से घर नहीं लोटी सर अंकिता भावी के साथ साथ पूजा भी गायव है इस केज की शुरुवात में ही पुलिस को ऐसा पता चला था कि जेबा बेजुबान है और वो कुछ नहीं बोल सकती लेकिन एक चौकाने वाला सच पुलिस के सामने आता है जिससे उन्हें ये पता चलता है आपका नाम क्या है बेटा? जेबा जेबा बेजुबान नहीं है हम देखते हैं कि अंकिता को उसकी सास ने वहां कैद करके रखा हुआ था लेकिन पुलिस के आने से पहले उसकी सास उस जगा से भाग निकलने में कामयाब हो जाती है आखिर पायल और जेबा और पूजा और जीनत कहां थे? और उनका इस हून से क्या लेना देना था अब आगे आओ बेटा चलो बेटा घबराओ नहीं आजो क्या नाम है आपका? जेबा जेबा बहुत प्यारा नाम है आओ अंदर आओ बेटा अंकिता अब तुम्हें अपने ससुराल वालों से डर्बने की कोई ज़रूरत नहीं तुम हमारी प्रोटेक्शन में तुम्हारा कोई कुछ नहीं भीगाड सकता देखो हमें पता चल चुका है कि तुम्हारे ससुराल वालों नहीं तुम्हें किटनैप करवाया क्योंकि तुम जहां हमें मिली उस बिल्डिंग में भी हम तुम्हारी सास को फॉलो करते करते ही पहुंचे थे सब्सक्राइब करते हैं अराम करना चाहते हैं चल तुम नहीं बताना चाहती तो कोई बात है यह बताओ के जीनत और जेबा का जीनत और जेबा? जीनत और पूजा और जेबा और पायल तुमें इनके असली नाम नहीं पता? नहीं साँ उनका नम बूचा और पायल ही है, आपको कोई गलाचा में हो गई है अच्छा ये बताओ कि क्या ये पायल बोल सकती है नहीं सर ठीक, चलते हैं हलो, पंकच, मैं इस पैट्वे शंदे बोल रहा हूँ हाँ सर, बोली, तुम्हारी भावी अंकिता हमें मिल गई है उसने अपनी गिट टैपिंग के बारे में कुछ बताया उसने कहा है कि उसने किटनैबर्स के चेहरे नहीं देखी तुम लोग चाहो तो उसे होस्पिटल से घर ले जा सकते है हाँ ठीक है सर, हम बास निकली रहे है ये लो बेटा, आपके लिए दूद का ग्लास लो, नहीं प्योगी ये क्या है, मुझे नहीं दिखाओगी देखो मैं भी आ, दिखा, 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 दिखा ओ, आपकी मम्मा का नंबर है अच्छा, तो आपको मम्मा से बात परनी है ठीक है, मैं आपकी, आपकी मम्मा से बात करौँगी लेकिन पहले आपको ये दूद्ध खतम करना होगा ठीक है? उसके बाद मैं आपकी मम्मी को फोन लगाऊंगी और हम भेर सारी बाते करेंगे ठीक है? पर दूद्ध पी लो गुड़ गर ये लो हम तुम से ये जानना चाहते हैं के तुम और पूजा कहां मिलें? सार, मुझे पैसे की ज़रूरत थी सार तुम एक पार्लर में काम करने लगे और थोड़ी ज़्यादा इंकम के लिए मैं न्यूस्पेपर में आड़ देती थी कि हमारे पार्लर में लड़कियों को ट्रेनिग और जॉब मिलेगी मैंने सोचा कि उनके जॉब के बदले में मुझे कमिशन मल जाएगा और वही आड़ देकर पूजा ने मुझे कॉल किया था सब पूजा भी मेरी तरह विद्वा थी इसले हमारी बहुत आच्छी दोस्ते हो गए थी इसादमी को जानती हो ये तो अराफात है इसादमी को नाम अराफात है कौन है याद कैसे जानती हो तुम इसे सब पूजा ने मुझे बताया था कि अराफात उसकी चचेरी भेहन का पती है कुछ साल पहले पूजा के पती की मौत हो गए थी उसके बाद उसे पैसों की बहुत तंगी हो गए थी इसले मजबूरन उसने अराफात से पैसे उधार लिये थे लेकिन अराफात के मन में चोर था वो हद से जादा ब्याज लेने लगा पूजा से और जो पूजा पैसे नहीं दे पाई तो अराफात उसे डराने और धंकाने लगा और इस सब से तंग होकर पूजा कोईना नगर से यहां चलियाए यहां आने के बाद पूजा ने अपनी नहीं जिंदेगी शुरू की थी लेकिन पताने कैसे अराफात को पता चल गया कि वो यहां पर है और वो उसे फिर से तंग करने लगा तीन दिन सब पूजा और मैं काफी अच्छे दोस्त है और मैं उसकी मदद करना चाहती थी इसलिए मैंने दे कर लिया था कि मैं अपने सारे जेवर बेचकर उसकी मदद करूंगे अरे वाह कितना सुंदर हार है मैंने आज तक कभी ऐसा हार नहीं देखा है ना मेरी बुआ ने मेरी शादी में दिया था और आफात को किसने मा रहा है मुझे नहीं पता सर आप प्लीज बुजा और पायल को दूंडिये ना पता नहीं को कहा और किस हाल में होंगे तुम अब भी हमें नहीं बताऊगी कि तुम्हें किसने अगभा किया था Sir, मैंने आपसे कहा ना, मैंने उसका चेहरा ही नहीं नहीं देखा, तो मैं आपको कैसे बता हूँ? ठीक है. किलकर, क्या अंकिता को सच में नहीं पता कि पूजा का असली नाम जीनत है और वह एक मुसम्म है? शीतर नहीं जो हमसे कहा, वो सच है या मामला कुछ और है? पूरी हिस्टी चाहिए मुझे, इसका पास्ट और प्रेसेंट खंडगार डालो, तब इसका फ्यूचर हम डिसाइड कर पाएंगे. ओके सर्थ. आखिर कार इस गुम्मनाम लाश को पहचान मिली. अंकिता ने पुलिस को बताया कि जिस शक्स की हत्या हुई थी, उसका नाम अराफात था. लेकिन पुलिस को अराफात के बारे में उसके नाम के अलावा और कुछ पता नहीं चला. आखिर अंकिता क्यों पुलिस से अपने घर वालों द्वारा अपनी किड्नैपिंग की और पूजा और पाएल की पहचान चुपा रही थी? क्या अंकिता ये सब किसी खास मकसद से जान बुच कर ऐसा कर रही थी? और इस सब के बीच पाएल और जेबा कहा थी? ये अब तक किसी को नहीं पता था, क्या हो रहा था उसके साथ? और ये परिवार कौन था, जिसने उसे अपने साथ रखा हुआ था? गुड मॉर्निंग! आपकी नीम पूरी हुई या नहीं? क्या हुआ? कुछ चाहिए आपको? हाँ, मुझे मेरी नोर्ट बुक चाहिए, मुझे मेरी अम्मी से बात करना है अच्छा, आपकी अम्मी से तो नहीं ऐसे ही बात कर चुकी हूँ आपको पता है, वो आपको शाम को लेने आ रही हैं क्या हुआ ? आप खुश नहीं हो ? आपकी अम्मी आपको लेने आ रही है जेबा क्या सोच पहुआ खुदा आप ? आजये मेरे पास आजये पक्या है करा अन्क ना यह अंकिता तुम लोगों के यह लग रहा है ना कि मैंने पुलिस को सच क्यों नहीं बता है दरने के जरुद नहीं है मैं पुलिस को कुछ नहीं बताऊगी लेकिन तुम लोगों को वही करना होगा जो मैं कहूंगी हां पहले तुम मुझे यह बताओ कि पूजा और पायल है का और तुम लोगों ने क्या किया उनके साथ तुछे अभी भी उस पूजा की पड़ी है चल चल में तुझे दिखाती हूं कि उसमें क्या किया चल मेरे साथ चल आँ तुझे दिखाती हूं आँ मेरे साथ यह देख अलमारी तोड़के सारे गहने उठाके ले गई यह तेरी सहली पूजा यह देख और यह भी देख कुछ नहीं छोड़ा उसने सब ले गई तेरे घर मे तुस्से ही घद्दारी की उसने, आप जूड बोल रहे है, पुझा एसा करी नहीं सकते, इसा नहीं हो सकता, यही सच है, इसने तो अपना नाम भी जुटा बताया तुस्से, उसका नाम पुझा नहीं, जीनत है, मुस्लिम है वो, तुने एक मुस्लिम को घर में रहने दिया, देख, ऐसा नहीं हो सकता, और आप बताये, आपने इस चोरी के बारे में पुलिस को बताया, हाँ, अरे दिमाग खराब है क्या, पहले एक मुर्डर के केस में, पुलिस हमारे घर के चक्कर काट रही है, और अब यह चोरी का और बता दू, उसके बाद तो पुलिस आके हमार मुर्डर के के केसे सदर्श है, सर, आपने मुल्सी रेसाउट वाले केस के बारे में तो अकबर में पढ़ा ही होगा, इस चोरी में उसने अपने दो दोस्तों के साथ करीब 30 लाख रुपे की चोरी की थी, जीनत? सर, पैसे के बटवारी को लेकर दोनों में जगड़ा हुआ, उसके बाद आराफात में उस पर हमला कर दी, लेकि सर, परिक्षित के मताबिक उसने आराफात के हिस्से का पैसा उसकी बीवी जीनत को दे दिया था, लेकिन आराफात ये बात माने को तयार नहीं था. सर, एक बात तो क्लियर है, पूजा का असली नाम जीनत, और वो अराफात की भावी नहीं, बलकि बीवी है, और अराफात से बचने के लिए ही उसने अपना नाम पूजा रखा था, ताकि अराफात उसे ढूंडना पाए. क्या ये मुम्किन है कि परिक्षत ने अराफात के हिस्से का 10 लाख रुपए जीनत को दिया, और जीनत ये रुपए हजम करके, जेबा को अपने साथ लेकर यहां भागए, और वो चाये वाले ने अंकिता और जीनत के साथ उसने अराफात को देखा, तो अराफात जीनत से आपने पैसे वापस दने की बात कर रहा है लिएकिन आखिर…… कोई नासे यहाँ आकर, जीनत ने दस लाक रुपे का क्या किया होगा सर जीनत अंकित्हा के घर रहे रहे वह सकता है कि उसने अंकित्हा के घर में ही पैसे छूपाये हो वह सकता है केलकर इस अंकिता के घर का सर्च वारेंट निकल वाओ ओके सर केलकर घर का कोना कोना चान बारो ओके सर सर क्या बात होगी सर बताते हैं आखिरकार पुलिस को जीनत और अराफात के बारे में सब कुछ पता चल चुका था अगर वाकई में जीनत अराफात के पैसों के साथ कोना नगर से भागी थी तो उसने वो पैसे अपने पास ही रखे होंगे कहीं ऐसा तो नहीं था कि उन 10 लाख रुपेओं के बारे में सिर्फ अंकिता को ही पता था और इस सब के पीछे उसी का दिमाग था या फिर जीनत खुदी अराफात की हत्या कर वो 10 लाख रुपे और जेवर लेकर चंपत हो गई थी पुलिस ने पंकच के घर की तराशी ली जहां से उनके हाथ कुछ नहीं लगा सर अंकिता के घर तो कुछ नहीं मिला कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारी ट्रेन गलट ट्रेक पे जा रही हो केलकर ऐसा भी तो हो सकता है कि हमारा track सही है लेकिन हमने station खलिट चुल लिया हो सकता है इन लोगों को जीनत के पैसों के बारे में पता चलिए 10 लाग का amount बहुत बड़ा होता है उतने पैसों के लिए तो कोई भी जीनत और उसकी बच्ची का रास्ता साफ कर सकता है जीनत की नाओ लालज के भवर में तो नहीं खस गो चुले अम्मे अभी तक क्यों नहीं आई पिता मेरी आपकी मम्मी से बात हुई थी वो बोल्डरी थी उन्हें थोड़ा काम था इसलिए नहीं आ पाई वो लेकिन वादा किया है जल्दी आएंगी आपको लेने सच्ची आपने मेरी अम्मी से बात की थी सच्ची मैंने आपकी अम्मी से बात की थी तो फिर आपने मुझे मेरी अम्मी से बात क्यों नहीं करवाई बेटा वो बहुत जल्दी में थी ना इसलिए उन्होंने फोन कट कर दिया इसलिए आपकी बात नहीं करा पए। अच्छा ये सब छोड़ो। मैं आपको कुछ दिखाती हो। ये देखो। मेरी अमी मुझे लिपस्टिक लगाने नहीं देती थी। ठीक है। तो मैं तुम्हें लिपस्टिक लगाऊंगे। ठीक है। ये देखो। चलो आकरो। नहीं नहीं। जे मेरी अमी डाटेगी। मैं प्रॉमिस करती हूं। मैं आपकी अमी को कुछ नहीं बताऊंगी। लिपस्टिक लगा लो। अब आगी क्या करना है। अंकिता तो कुछ सुनने को तयारी नहीं हो रही है। उसने तो बस पूजा और पायल की रट लगाई। हम उसका कुछ नहीं कर सकते हैं। और हमने कुछ करना जा तो हम ही फस जाएंगे। इससे अच्छा उसे जो करना है वो करने देते हैं। थोड़े टाइम बाद खुद भखुद शान्त हो जाएगी। उससे ज्यादा तो मुझे गरीमा की चंता है। दिन पर दिन उसकी मांगे पड़ती ही चारी है। तो उसकी चंता मत कर। उसके साथ क्या करना है मैंने अच्छी तरह सोच लिया। हलो कंट्रोलूम कंट्रोलूम। खंडाला काट के पास एक औरत की बाड़ी मिली है। यह तो वही औरत है। जिसका इसके लोड़नाला सिटी पुलिस में जारी किया था। जी सर। उनको इंफर्म करो। इसके साथ एक बच्ची भी थी। वो मिली। नो सर। जीनत की हत्या के बाद अब ये केस एक डबल मर्डर केस में तबदील हो गया था। पुलिस का सारा शक अब अंकिता पर ही था। आखर जीनत की हत्या क्यूं होई हो गया। क्या अंकिता ने ही उन दस लाख रुपयों के लिए जीनत की हत्या कर दी थी। कि उसे हमेशा पैसों की ज़रूरत रहती थी किया इस हत्या में अंकिता के परिवार वाले भी शामिल थे अब तक पोलस को जेवा के बारे में कोई क्लू नहीं मिल पाया था क्या जेवा सुरक्षित थी सार मुझे इसके बारे में कुछ नहीं पता अनाफात एक चुर था यी बात मझे भूचा ने कभी बताई थी असर अगर पुजा अनाफात से पैसे लेक यापल बहुद है तो वो पैसे हए का ठीओ हमें के सार खर्चा तो मैं हम होटा दीर और अकर उसके पास पैसे होते तो वो भूझसर पैसे क्यों मांग थी अंकीता, दस लाख रुपए एक बड़ी अमाउग होती है और हमें शक है कि जीनत का मड़र इनी पैसों के वज़े से हुआ क्या तुम्हें सच में इन पैसों के बारे में नहीं पता था? बिल्कुल नहीं सा अब अब मुझ पर शक कर रहे? देखो शक करना हमारा काम है जीनत को आखरी बार 25 तारीक को देखा गया था उस रोज वो पार्लर आई थी फिर दोपहर को वहां से चली गई हाँ वो मैं पाहल को एंजियों से लेने जाती थी एंजियों? हाँ सा वो एक्चुली मेरी सास बहुत बुरी औरोत उसके साथ एक आत साल की लड़की को अकेले छोड़ना सही नहीं था उसे लगदा था कि पाहल बोल सकते हैं वो गुंगी नहीं है और इस बात को लेकर घर में हर रोज जगड़े होते थे तो मैंने पूजा को कहा कि वो पायल को किसी NGO में डाल दे ताकि पायल की परवरिश अच्छी हो और उसे पढ़ने को भी मिले जेबा कौन से NGO में जाती थी जी हाँ ये तो पायल है हमारी NGO में पढ़ती है इसकी मा आई थी बहुत जरूरत मन लग रही थी तो हमने इसे एडमिशन दे देजिए मैडम मैं बहुत परेशान हूँ आप मेरी मदद कीजे प्लीज बच्ची को अकेले पाल रही हूँ इसके पिताब इस दुनिया में नहीं इसे प्लीज एडमिशन दे दीजे मैडम क्यों नहीं ऐसे भी हमारा NGO ऐसे ही बच्चों की साहता करता है आप यहाँ पढ़ सकती हो हाँ सर लंच के वक्त अक्सर पूजा आकर पायल को ले जाया करती और उस दिन भी से उनों साथ में खाना खाने के लिए बाहर गए थे क्या आपको पता है कि वो लोग खाना खाने कहां गए थे जी पायल में मुझे बताया था कि पूजा उसे पासी के पार्क में उसे खाना किलाने ले जाया करती थी पायल ने बताया? हाँ इसका मतलब शकुलता दिवी सही कह रही थी कि पायल बोल सकती यह अच्छा, पूजा ने क्या अपना कोई नंबर दिया था आपको? सर, हमारे NGO में सभी स्टूडेंट्स और गार्जियन्स के डिटेल्स होते हैं, मैं आपको चेक करके बताते हूँ. ये लिजेसल नंबर. सर, ये तो अंकिता का नंबर है. सर, दो-तिन दिनों से हम प्राइभी कर दिया, पर ये नंबर लगाता स्विचों खाए. सर, एक बाद समझ नहीं आई. जीनत ने पूरे घरवालों से ये बात क्यों चुपाई कि जेबा बोल सकती है? शायद इसलिए कि जीनत को डर था, कि जेबा लोगों से ये ना बता दे कि वो लोग मुसल्मान है. और शकुन्पला देवी को ये कभी बरदाश नहीं होता. लेकिन सर, वो पार्क में जाकर जेबा के साथ लंच क्यों करती थी? वो तो एंजियो में भी लंच कर सकती थी? चुकि पार्क ही एक ऐसी जगह है, जहां जेबा और फपायल बोल सकती है. तर ये मामला बड़ा आजीब लग रहा है. अगर जीनत ने अंकिता से ये बाद चुपाई थी, कि जेबा बोल सकती है, तो उसने उसका नंबर एंजियो वाले को क्यों दिया? उसे ये डर क्यों निथा कि अंकिता को सारा सच पता चल जाएगा. शायद इसलिए कि जीनत को लगता होगा कि एंजियो वाले किसी एमर्जेंसी में ही अंकिता को कॉल करें. खेर, चलो पार्क चलते हैं. को के साथ? 25 तारिकों तुमी आई थे? जी साथ, 25 तारिकों में इधरी था. इस बच्ची को देखा था, यहां? जी साथ, इस बच्ची को मैंने देखा था, इसके साथ एक औरत भी थी. यही वो औरत थी? जी साथ, अक्सर यह दोनों इस पार्क में आया करते हैं. और क्या देखा था? सार, मैंने देखा, एक वैन आई उसमें से आदमी उतरा और बच्ची को उठा लिया. मैं शोर मचा नहीं वाला था, कि वो औरत अपनी मजी से गारी में बठ गई. अच्छा, उस गारी का नंबर तुमने देखा था? जिसमें इन लोगों को लेके गए? नंबर तु याद नहीं है, साथ. सफेद रंग की गारी थी. टुरिस्क टेक्सी जैसी. गारी के पीछे में शेर का निशान था. अच्छा, गारी में कुल कितने लोग थे? पक्का तो बताने हैं सकता, साथ. गारी मुझे दूर खड़ी थी. दो लोग लग रहे थे, साथ. ठीके, तुम जा सकते? जी साथ. केलके, सार. आसपास जितने भी ट्रेफेक सिकनल्स हैं, सबके CCTV कैमरास चेक करो. किसे ना किसी CCTV में एक गाड़ी ज़रूर कैज हुई होगी. इस गाड़ी की पूरी डिटेल्स ने कलवाओ. हलो? ओके. सार, जीनत की पोस्टमाड़म रिपोर्ट आ चुकी है. रिपोर्ट के एसाब से उसकी मौत 25 तारिक को दोपहर 2-3 बजे के आसपास हुई थी. पहले उसका गला खोटके उसकी हत्या की गई. उसके बाद उसकी लाश को फैक दिया गया. 25 तारिक. और अराफाद का मर्डर हुआ था 26 तारिक. केलकर, कहीं इस अराफाद नहीं तो जीनत को नहीं मारा? तो सर इस अराफाद को किस ने मारा होगा? यहीं तो पता लगाना है. चला. करिमा, सच सच बता कि तुमने पूजा को क्यो मारा? और कहा चुपा के रखा पाहल को? तुम्हें जो भी पता है ना सब सच सच बता हुआ ना मैं पुलिस के पाँ जाके तुम लोग यह सारी पॉल खोल दूगी, समझी? अरे, भाभी मुझे नहीं पता कि पूजा को किस ने मारा और पाइल को किस ने किटनाप किया? जूट मत बोलो गरी मा! मैं सच कह रही हूँ भाभी, मुझे नहीं पता पूजा को किस ने मारा? मुझे बस इतना पता है कि मा जी ने पूजा के बारे में जूट कहा था आपसे. पूजा ने जेवर चुराए ही नहीं. क्या? पंकच और माची, दोनों एक नबर के लाल ची है. अंकिता भावी, हमें पुलीस में उन दोनों के खिलाफ कंप्लेंट कर देनी चाहिए. बस! मुझे पता है कि तुम यह सब क्यों कह रहे है? तुम्हें दोनों हातों में लड़ू चाहिए है न? लेकिन एक बात याद रखन मुझे अच्छे परा से पता है कि इस घर में कौन कैसा है और क्या है, समझी? सर! सर, यह देखिए. उस पार्क के अगले वाले सिंगले का CCTV फोटेज. सर, इस वैन के पीछे एक शेर का फोटो लगा है. यह शेर का फोटो बिल्कुल वैसा ही है, जैसा हमें वाच्छमेन ने बताया था. सर, यह वैन पच्छिस तारी की दोपैर को उस पार्क के बाहर भी सर, मैंने बागी के CCTV फोटेज भी चेक की है. यह वैन जाधा तर रात को निकला करती थी. और लोनावला से आने वाले रस्ते पर दिखी थी. वारन इस वैन को ढूंड निका दो. ओके सर. पंगच, सच सच बताव मेरे जहने का है. सच बतारह एं घर पुलिस को बलाओ. अरे भाबी यह सब क्या भोल रही तो. मुझे क्या पता तुम्हारे जहने का है? यह गाड़ी आपके कम नीगी है? हाँ सर, यह गाड़ी हमारी इस 25 तारी को यह गाड़ी कहा थी? 25 तारी को यह गाड़ी होटल बिलू बड़ के पास थी, जो हमारी कलाइन्ट है उनका एक स्टाप मेंबर आशोग, जो सुभा में गाड़ी लेकर जाता है जो दिन भर गाड़ी अपने पास रखता है, शामको यह गाड़ी हमेरा ड्राइवर वापस लाता है से क्या 25 तारी को यह गाड़ी वापस आई थी? नहीं सर, 25 तारी को यह गाड़ी हमारे पास नहीं कहुंची बलकी होटल ब्लू बड़ में ठहरी थी, 26 को हमारे पास आई इस आदमी को पैचानते हैं? नहीं सर, इस आदमी को मैंने पहले कभी ने देखा अचा यह ब्लू बड़ होटल का है बस सर यहां से दो किलोमेटर की दूरी पर है ठीक, थैंक यू हलो, शीतल मैं गरीमा बोल रहे हूं हां बोलो गरीमा देखो शीतल, मैं तुमसे कोई जगड़ा वड़ा करने के लिए फोन नहीं किया है मुझे पता है तुम्हारे और पंकच की बीच में क्या चल रहा है मैं बस तुमसे इतना ही कहना चाहती हो जिस तरह से उसमें मुझे धोका दिया है एक दिन किसी और लड़की के लिए तुमें भी धोका देगा कोई शादिवादी नहीं करेगा तुम्हारे साथ और हां मैंने तुझे इसलिए फोन किया क्योंकि मुझे वो जेवर चाहिए जेवर? कौनसे जेवर हां? जो पंकच ने चुरा के तुम्हें दिये थी सुरो, मेरे पास तुम्हारे कोई जेवर वेवर नहींगे, थमझी ना? तो तु ऐसे नहीं बताएगी ठीक, फिर मुझे पुलीस को बताना पड़ेगा पुलीस ही निकालेगी तुमसे गहने अरे नहीं नहीं, पुलीस को मुलाने की क्या जरूरत है? मैं बताती हूँ ना, कहां पर है तुम्हारे कहने को इस पूरे परिवार का इस डबल मड़र केस से क्या संबन था? क्या इस सब के पीछे की मास्टर माइंड अंकिता ही थी जो जान बूच कर पूरे मामले पर मिट्टी डालना चाहती थी आखिर वो दसलाख रुपे कहां थे? क्या ये सारी साज़िश पंकज उसकी माँ और गरिमा की हो सकती थी? और शायद इस साज़िश की भनक अंकिता को बाद में लगी और वो पैसों के लालच में उनसे जा मिली आखिर गरिमा की आखों में बगावत की चिंगारी क्यों दिखाई दे रही थी? इस परिवार का राज अभी पुलिस के सामने खुलना बाकी थी हाँ साब, हमार ट्रिवल से उस दिन गाड़ी मेही लाया था पर मुझे प्रमोद ने गाड़ी लाने को कहा था प्रमोद? जिया, मैं और प्रमोद अक्सर होटल का सामान लाने के लिए बाहर चाते है तो 25 तारी को ये प्रमोद भी तुमारे साथ था? साब, उस दिन हम कई नहीं गये थे प्रमोद की तवयद अचानक से खराब हो गई थी तो इसलिए हमने जाना कैंसल कर दिया और वैन होटल के पीछे पार्किंग में खड़ी थी तो उस दिन वैन की चावी किस के पास थी? साब, चावी तो प्रमोद के पास थी हाँ साब, चावी तो उस दिन मेरे बास ही थी पर में नीचे वाले कमरे में सोया था साब, क्योंकि मेरी तब्याट ठीक नहीं थी मतलब 25 तारीक को तो मार्केट नहीं गया नहीं साब, मैं मार्केट 25 को नहीं अगले दिन 26 हो गया था, आप किसी से भी पता कर सकते हो सर, किससे क्या पूछना उसकी टेंशन तू मतले, हम पुलीस वाले उर्ती चिडिया के पर गिन लेते हैं हाँ सर, गये थे, क्यों? क्या बात है? कि किटनेपिंग और मर्डर का मामला है सर, यहाँ पर काम करने वाला हर एक स्टाफ मेरे परिवार जैसा है मुझे उन पर पूरा विश्वास है वो कभी ऐसा काम नहीं कर सकते हैं मिस्टर बंडर, विश्वास घाद भी वही करते हैं जिन पर पूरा विश्वास होता है खैर, अगर आपके इस सो-कॉल्ड परिवार में कोई भी विश्वास है तो हम उसे डून निकालेंगे चलते हैं भाभी यह आपकी जूल्री हो शीतर के पास रखवाये थे भाभी, आप मेरे दोस्त हो मैं माजीए और पंकच के वज़े से कुछ नहीं कह पाती हूं ना ही कुछ कर पाती हूं मुझे डर लगते कि कही वो लोग मेरे साथ कुछ कारणा दे आक्टिंग बहुत अच्छे कर लेती हूं अगर किसी और के सामने करती ना तो शायद वो यकिन कर लेते हैं, लेकिन मैंने, एक बात अच्छ से आदा दो, तुम चाहे कितने भी कोशिश कर लो मैं तुम पर भाउसा कभी नहीं करोंगी, समझी? ए सुनो, हाँ साब, ये ब्लू बर्ड होटल में सामान तुमारे यहां से जाता है? हाँ साब, कौन लेने आता है? साब, असोकर पर मोदा आते थे, अब इस तारीक को भी वो लगाए थे? हाँ साब, तो रसीत तो दी होगी? दी है साब, उस रसीत की एक कॉपी चाहिए हमें, केलकर इसका ये मतलब तो नहीं, कि पचीस तारीक को ये वैन होटल से बाहर निकली ही लेगा है? सार, ये वैन होटल के पीछे सर्वेंट क्वार्टर के पास खड़ी होती है, और वाँ के कैमरे नहीं लगे होगी है, सार, मुझे आपको कुछ बताना है, जी बताइए, मुझे पता है सार, अंकिता को किस ने किटनाप किया था, माफ कर दीजिए सब, हमसे गल्ती होगे, हमने किसी को नहीं मारा सब, हमने तो सिर्फ अंकिता को गिटनाप किया था, उससे अपनी प्रॉपटी बचाने के लिए, हम उसे अपनी प्रॉपटी से बे देखल करना चाहते थे, हमने किसी को नहीं मारा सब, अगर हमने किसी को मारना होता थो अंकिता को मार के रास्ते से हटा देते, बेशहक तुम लोग उसे भी मार आORTते, अगर वक्त रहते हम अंकिता को धूंड निकालने में कामयाब नहीं होते, परो, जीनत को क्यों मारा? तुम्हें पदा चल गया था, उसके बास दसलाग रुपाय हैं? इन्ही पैसों की लालच में तुमने मारा उसे? नहीं साब, हम सच कह रहे हैं, हमने किसी को नहीं मारा साब. सब पुझा मुझे ज्यान से भी प्यारी थी, वो एक ही तो थी, जो मुझे समझती थी, तो मैं उसे क्यों मालूंगी? और मुझे किसी भी दस लाख रुपे के बारे में नहीं मालूम साब. अराफात को तुम जानती थी, पुझा को भी तुम जानती थी, अब वो दोनों मर चुके हैं, वो दस लाख रुपे भी गायब हैं, कि माजरा क्या हैं किता, और जितना दूद का धुरा तुम खुद को दिखा रही हो, अतनी हो नहीं, तुमने अमसे ये क्यों छुपाया, क ये रहे शकुंत्रा और पंकज के कॉल रिकॉर्स, सर पंकज ने हमसे हमेशा ही जूट बोला, तीस मही को उसको ब्लूबर होटल से एक कॉल आया था, चलो, किस ने किया था ये कॉल, सर याद नहीं आ रहा, बताता हो सर, सर, सर मुझे एक आदमी का कॉल आया था, वो मुझस तबकी भी दे रहा था, बच्ची तेरे पास थी ना, तेरे खर में है ना वो, क्या, हरे मेरे पास कोई बच्ची बच्ची नहीं है, सर मुझे लगा कि, हाप लोगोंने मुझे कॉल किया, कुछ सच निकलवाने के लिए, सर मैं सच बोल रहा हूँ, मुझे नहीं पता वो बच्ची के बारे में पूछ रहा है, सर मुझे तो उस बच्ची की फिकर हो रही है, आकिर वो बच्ची जेवा कहां और कि साल में होगी, सर खोलो, हो कोई है, प्लीज, मुझे उससे बखेट ले, पागल हो गई है क्या, क्यों शोर मचा रखा है, सोरी बेटा, इस ताइम तो आपको सो जाना चाहिए ना, और कल तो आपके लिए कितना बड़ा दीन है, आपके अम्मी आरी है ना आपको लेने, आंटी बिल्कुल ठी किया रही है बेटा, और ये देखो, हम आपके लिए क्या लाएं है, सुन्दर सी फ्रॉक्ट ये नमबर इसी होटल का है? हाँ सर, ये हमारा ही होटल का नमबर है तीस तारीक को दोफैर 2 से 3 बजे के आसपास, पंकर नाम के आदमी को यहीं से कॉल किया गया था मैं जानना चाहता हूँ वो कॉल किस ने और क्यों किया था सर ये नमबर तो हमारे लोबी का है ठीक है, तो मुझे तीस तारीक के आपके लोबी के सारे CCDV कैमरे के फुटेज चाहिए सर्थलिंद्ध उणपंद्ध । म्याद से कराद शुका है के वुटल से कोफू हमिलंवीं लग हमें पता चल चुका है के वुटल से कॉर्ट सु ही करता सह जिनत और जेवा तूनें घिटन आप किया mee ईसाफ Come लोड़े है जाफ लोड़े हैס तुटो कुमरे में सौरा था हाभ है उटल से भाँरे हूद Base के निज़ ईकषि लग दिषूर जाए अजिपन से निक़ंगे अज़ए दफ अज़ देरे साफ कियल कर तढ़राक मेंसे नहीं को लें वह हैंगे दो हा‌फाफ रहा होफाथ आराफाथ गोवा था मेरे सथ साथ उसीने मुझे उसके सब्सक्ली चलने के गाला था था अराफाथ को कैसे जानता है पलसे रिसॉत वालि लुट का इ seem क्या वह 10.0.000.000 रुपए वागई जीनत के पास थे साथ परिशित ने मरने के पेले मुझे सारे पैसे दे दिया थे मैंने अरफाद से जूट का कि परिशित ने पैसे जीनत को दे दिया और जब अरफाद घर आया तो उसने देखा कि जीनत और जेवा तोनों नहीं उससे मेरी पातों के यकीन आ गया उसे लगा कि सच में जीनत ने सारे पैसे ले के भाग देए सब जेवा था बच्ची उसे तुम लोग बड़े आराम से उठा सकते लेकिन जीनत सब जेवा को गाड़ी में बिठाने के बाद प्रकत डर्मत मरी नहीं है यह अब बहुज बहुष भी है और तुझे इसे जिन्दा दखना चाहती है ना मुझे मेरे पैसे चाहिए इसको लिखाय नग मेरे बस तुम्हारे पैसे नहीं है तुछे स्यादा ड्रामा मत कर समझी ना परिक्षित ने तुम्हे पैसे दिया है मुझे वह पैसे चाहिए! अरिशिन में मुझे कोई पैसे नहीं दिये! यह ज्यादा शानपती मत कर समझे न? मुझे मेरे पैसे चाहिए नो तो मैं माद डानूँगा इसको! टीक है! माद डानू! उसे भी और मुझे भी! अब दोरो तो माद रेरो तो! मुझे मेरे पैसे चाहिए और कुछ मत दें तुमसे से! कहा है मेरे पैसे? मेरे पैसे कहा है? मेरे पैसे कहा है? कहा है मेरे पैसे कहा है? ए! यह तुमर गई! अगर अराफ़ात का प्लान, जेबा को किटनाइप करके जीनच से ह oynय का था तो उसने जीनच को क्यों मारायाया? कै जीनच ने उसे पैसे दे दिए थे? अराफ़ात ने पैसो के लिए दूसरा रास्तर ढूर लिया था ओपनी बीटी को बेचने वाला था पैसो के लिए पिर आगे क्या हो, तुने अराफात को क्यो मारा, तुझे उसके भी पैसे चाहिए थे इसलिए, साब अराफात को मैं क्यो मारूगा साब, उसे किसने मारा साब मुझे नहीं पता, हम उस लड़की को लेके होटल पहुचे, और मैंने पीछे के रास्ते से उन दोनों को होटल के कमरी में छुपा दियादा साब बस, ए नडिकी, का दिरही तु, इसको को लगा रही तु, नो, ए इसको फोन लगा रही तु, हाँ? इसको फोन लगा रही थी, हाँ? चलो आचा किसो, ये लेके जा, चुप-चप सो, समझी ना, साब, अगली सुबा जब अराफत उटा, तो उसने देखा कि जेबा वाहां पे नहीं है, जेबा वहां से भाग निगली थी साब, परमोध, किसी कीमत पे मुझे जेबा चाहिए, वो जरूर अंकीता के घर पे गई होगी, मैं उसको भी होचा करता हो, उसे बच्ची लाने के लिए के लिए कहता हो, तु जिंता ना कर समझा, मैं भी आया, साब, उस दिन में पंकच की दुकान पर गया था, उसका नंबर मुझे वहीं से मिला ता साब, तो कब तक मिल जाए मैं दो दिन में आपको कॉल करके आजाओगा, कॉल रख लो आप प्रा, अर आफाथ जेवा को किसे बेशने वाला था, साब, जेवा को बेशने की डील मैं नहीं फिक्स की थी, साब, उस आदमी को मैं तो नहीं जानता, लेकिन मेरी उससे फोन पे बात होई थी साब, साब, मुझे कह रहा था कि उसके बास एक अच्छी खासी पाटी, जो जेवा को खरिमना चाहती है, साब हमारी मिटिंग भी फिक्स हो चुकी थी, लेकिन जेवा की भाग जाने के वैसे, मिटिंग कैंसल हो गई, और मुझे देखना साब, साब, किलकर, फारन होटल के सारे कॉल्स क और पता करो कि ये कॉल कहां से आया था, ओगे सार, सार, लड़की बिलकुल रेडी है, डिलिवरी अभी हो सकती है, सार आप एक पर लड़की तो देखिये, आपका दिल खुश हो जाएगा, किसे बात कर रहे हो, बेटा, आपकी मम्मी से बात कर रहा था मैं, अभी वो आ रह हाँ, आपकी मम्मा आ रही है अभी, तो आपको बिलकुल फ्रेश दिखना है न, मैं जो आपके लिए फ्रॉक लेकर राया था न, वो पहन लेना, आप उसो बहुत सिंदध दिखा दी, एक है, आप जाओ फ्रेश हो जाओ, जाओ, सार, सार ये रही होटल ग्लूबड की कॉल सार होटल के नंबर पर लोनावला से कॉल आता था और किसी प्राइवेट बंगलो का नंबर है, जी साब, साब को बनो, साब तो नहीं है, कहा गए, वालू में साब कुछ पता की नहीं गए, समझ गया होगा न, क्या बोलना तुझे, ले, अपना फोन ले और फोन लगा उसे, साब, साब, साब पुलिस फिर से होटल में आये थी, वो लोग असो को डुन रहे, मैं फोरण आपसे मिलना चाहता हूँ, क्या मैं आपके घर पे आओ अभी, किलकर, सार, अरे भाई, कितना टाइम हो गया, कहा है लड़की, यह है लड़की, आजा, आओ बेटा, जाओ बेटा, अंकल के पास जाओ, यही अंकल आपको आपकी मम्मी के पास लेकर जाएंगे, चलो, पास आओ बेटा, शायद प्रमोध होगा, तुम्हें काम करो, लड़की को लेकर अंदर जाओ, प्रमोध को पता नहीं चलना ची, यह लड़की हमारे साथ है, ठीक है, मैं इसे अंदर लेकी जाती हूँ, चल बेटा, ओन पो प्याद है, प्राध करेंदर लेकर ये हैं, प्राध करेंदर लेकर अिए प्राध करेंबगे। कि अपना मुग खोल दे वटना अगर हमने खड़वाया लो तो बहुत भारी पड़ेगा तुझे बाट सहांग जब मुझे पटा चलाहा कि उन लोगों के हाथ से कि निकल गई तो मुझे लगा ठामोद और अराफात न उस लड़की का सवादा किसी और के सा सथ कर दिया है तो प्रमोद 7 छुपते छुपाते मैं अराफात के रूम में गयाए प्रबोद यह नहीं जाता था, कि वो लड़की का सौधा जिस आदमी के साथ कर रहा है, वो आदमी महीं हूँ ए, कौन हो तो, और यह अंदर के से आए? सवाल ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी है मेरा सवाल, लड़की कहा है? ए, तुझे के से पता की लड़की गाएब है? लड़की कहा है? मुझे मेरी बच्चे चाहिए, कहा गाएब किया है, सौले, भूल गायब तुने किया है, जूट पाद बोल साले होटल की आर्मी जो धन्दा चलाता है, सब पुलिस को बता है, सब साले जंड़की को गायब किया है, मुझे धंड़काने लगा, कि वो आप लोगों को बता देगा, कि मेरी होटल में चाहिए प्रोस्टिटीशन का धन्दा चल रहा है, पिर जैसे तैसे मैंने उससे शा मुझे से मिलाने ले चलता हूँ सेवा मेरे पास नहीं है, मेरे पास नहीं है मतलब, मेरे पास नहीं है मतलब, साले पुलिस कंप्लेइन करूँगा तेरी, नंगा करूँगा, साले जेल जाए तो पता चलेगा, और जो बोटल में जो प्रोस्टिटीशन का धन्दा चलाता है ना, साले वो भी पता चलेगा, कि अच्छी मेरे बहुत सच में नहीं थी पुली स्टेशन की तब कि जी तुस्त फिर वो बच्ची तुझे कैसे में इतफाद से पृतम वहां से गुजर रहा था और वो लड़की अपनी स्कूल बैग ले रहा है होटल की तरह फलोटी जो शक्स जेबा की सौदे बाजी कर रहा था उस शक्स की पैचान पुलिस ने पृतम के रूप में की पुलिस ने उस शक जेबा को बेचने और रखने के जुर्म में गिरफतार किया और साथी प्रमोट को भी बच्ची की किड्नैपिंग और जीनत के कतल में शामिन होने के लिए दोशी पाया गया मलंग जैसे लोगों को अच्छे और बुरे से कोई फर्क नहीं पड़ता उन्हें सबसे पहले सिर्फ अपना मतलब और पैसा दिखाई देता है और ये पैसा चाहे कितना भी क्यों न हो उन्हें कम ही लगता है अराफात ने कभी कोई रिष्टे को ना तो बनाया और ना ही उसे निभाया उसका जमीर इतना गिर चुका था कि वो पैसों के लालच में अपनी ही बेटी को बेचने निकल पड़ा था अंकिता के बारे में चाहे दुनिया की कोई भी राय क्यों न हो लेकिन एक बात तो सच है कि उसने जेबा और जीनत का उस मुश्किल घड़ी में साथ दिया जब उसे पता था कि जीनत ने उससे जूट बोला था जेबा अब एंजियो की मदद से अंकिता के साथ ही रहती है और उसने कहीं न कहीं अंकिता में ही जीनत को ढूंड लिया है याद रखे हमेशा उनी लोगों से रिष्टे बनाएं जिनके लिए आपके मन में सच्चा प्यार हो विश्वास हो क्योंकि ऐसे रिष्टे अपने साथ वो सौगात लेकर आते हैं जिनकी कीमत दुनिया की किसी भी कीमती चीज से नहीं चुकाई जा सकती है इसी विचार के साथ अब मैं अनूप सोनी आप से विदा लेता हूं फिर मुलाकात होगी अगले एपिसोड में एक और चौका देने वाले केस के साथ तब तक अपना और अपने परिवार का खयाल रखें और देखते रहें क्राइम पेट्रोल डायल एक शून शून सबकेक को सीख हम सबको जै झाल